सर्थी आ गई कि दिसंबर लग गया और अभी तक मैंने कॉफी नहीं पी ऐसा मैंने सोचा क्यों क्यों क्योंकि भाई मैं तो उनमें से हूँ जो गर्मियों में कोल्ड जदा कॉफी पीना पसंद करती हूं तो यहां पर मैंने लिया 50 ग्राम का इंस्टेंट कॉफी कप पैकिट आप कोई भी कंपिनी का ले सकते हैं जो भी आपको कॉफी पीना बहुत अच्छा लगता है कॉफी तो यह 50 ग्राम पूरी कॉफी को मैंने डाल दिया एक ग्लास पर और यहां पर मैंने लिया है चीनी यह एक चोटा कप यह नॉर्मल कप होता है चाय का यह उतनी चीनी है अब एक काटे के मदल से आपके पास अगर जो अंडा पेटने वाला हो उससे भी लेकिन वह इस ग्लास में आएगा निया तो आप उससे ना करें और ग्लास पर करना जादा सही लगता है बहुत एजी मैदर होता है मेरे लिए तो इसको कर दीजे अच्छे से मिक्स यह देख काथी कोफी बनाते यह वाला मेठोट में अपने बहुत सी कोफ़ी के वीडियो में आपको करके दिखा चुकी हूं तो यह वित्थे हिंव behyze ही करना है आप थोड़ा से पानी में और डाल रही हूं तो यहां पानी आपको थोड़ा थोड़ा ही डालना है और बस इसको तो ये देखिए फेटे फेट इसको फेटे जाईए ये गारा它 कवित वाय हो ठीक गयों तो आपको जितनी भी कफी बनाना और अतना दूद्स हम घरम कर लेते हैं तो मैं 2 कप बनाऊंगी उसाफ सका जाहसा लेंग मैं कोफी बहुत जादा फ्लॉपी और अच्छी लगता किवा पिटकहने पीना पसंदे घट करोन हा ुछ मैं यह और आपके वे अलोगी है नाम तेखिए तेस। इसी यमी यमी कॉफी रेडी हो गई है वाव देखिए इतना अच्छा कलर आया है अब आप फोक के हैल्प से इसको चलाइए इस तरीके से ये आपके तब यमी यमी फलफी फलफी कॉफी तम हाट कॉफी जिसे कहते हैं थोड़ा साम तूर और इसमेट करिए थोड़ा से इसमे यह आप इसको और भी ज्यादा अच्छा बनाना चाहते हैं आपको लगता है या चॉकल पिना चॉकल कॉफी कॉफी कॉन पीता है बहुत जादा चॉब मेरे पास अभी कॉण सी चॉकलेट है बस एक यह ही है पांच वाली तो इसी को ट्राइए कर लेते हैं कैसे लगती है त इस तरीके से और इस वाले में भी दूसरे में भी इसी तरीके से इसको एट करिए और यह कॉफी होगी है रेडी इंजॉय करिए गरम अगरम कॉफी सर्दी में और प्लीज दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरू करिएगा सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को नहीं किया है अगले वीडियो के साथ बाई अलहाफिज